हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं बहुत ही मज़ेदार डिश बनाने वाली हूँ, जो कि बहुत नई है, अलग है। और जो Biryani खाते खाते बोर हो चुके हैं, उनके लिए तो ये बहुत ही अच्छी है, जैसे कि मैं हो चुकी हूँ। तो मैं आज चिकन तहरी बनाने जा रही हूँ। तहरी तो हम लोग बनाते हैं, ज़्यादातर हम लोग की तरफ़ जो है नॉर्थ में वेज तहरी बनती है, बट इधर हैदराबाद में Hyderabadi chicken tahri is very famous, इसमें चिकन भी पड़ता है। तो इसको मैं बनाऊंगी प्रेशर कुकर में, मस्टर्ड ऑयल में बना रही हूँ। मस्टर्ड ऑयल डाल दिया मैंने सफिशिएंट क्वांटिटी में, क्योंकि नॉनवेज में अच्छा ऑयल होना चाहिए। अब इसको हीट अप करेंगे। ये देखिए मेरा तेल जो है गरम हो रहा है और इसमें जो सबसे पहली चीज़ डालेंगे वो है गरम मसाले, खड़े गरम मसाले। तो मैं सबसे पहले इसमें डालूंगी तेज़ पत्ता, दो तेज़ पत्ता डालूंगी। ये देखिए मैंने डाल दिया। अब इसमें जाएगा एक सिनेमन स्टिक एंड इसको थोड़ा गरम मतलब पकने देंगे ऑयल में। फिर मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी स्याह ज़ीरा एंड मेथी, क्योंकि मेथी का फ्लेवर होना चाहिए तहरी में, वो मस्ट है। फिर मैंने डाला थोड़ा थोड़ी सी एक अनियन, क्योंकि मैं हाफ से भी कम चिकन ले रही हूँ, तो वन अनियन इज़ एनफ। और इसको फ्राई करेंगे अनटिल ये पिंक नहीं हो जाती। अब जो है इसको थोड़ा स्टर करेंगे। अच्छा, प्याज पकने में बहुत टाइम लगता है, जब तेल थोड़ा कम होता है तो प्याज बहुत देर में पकती है। अब इसमें जाएगा टमाटर। मैंने दो टमाटर लिया था, उसको चॉप कर लिया था थोड़ा मोटे मोटे टुकड़ों में, ताकि वो गायब ना हो तहरी बनने के बाद से थोड़ा दिखे वो, इसलिए मैंने इसको बड़े बड़े टुकड़ों में काटा था। फिर इसको भी पकाएंगे थोड़ी देर।
ये देखिए, ये पक चुका है ऑलमोस्ट। अब इसमें जाएगा लहसुन अदरक। लहसुन अदरक बहुत थोड़ा सा डालेंगे, ज़्यादा नहीं। फिर अब जाएगा पाउडर्ड मसाले। ये धनिया पाउडर है, एक चम्मच। ये रेड चिली पाउडर है, एक चम्मच। और ये ग्रीन सॉरी, टर्मरिक पाउडर है। ये हाफ़ टेबल स्पून लेना है। एक चम्मच नहीं था, वो हाफ़ टेबल स्पून है। अभी मसाले पक रहे हैं। अब इसमें हम डाल देंगे चिकन, अपना वॉश किया हुआ। चिकन को डाल के खूब अच्छी तरह से पकाना है और ये थोड़ी ग्रीन चिली है, क्योंकि मुझे थोड़ा स्पाइसी और चटपटा बहुत पसंद है तो मैं रेड चिली से ज़्यादा ग्रीन चिली प्रेफर करती हूँ डालना because red chilli is little bit harmful. ये मैंने अब नमक डाला। नमक अकॉर्डिंगली डालेंगे, पानी डालने और चावल डालने के बाद से भी चेक करेंगे कि नमक सही है कि नहीं। फिर इसमें जाएगा कर्ड। अब इसको खूब अच्छी तरह से पकाना है और फाइनली इसमें जाएगा गरम मसाला। तो इसमें मैंने गरम मसाला जो कि है होममेड था और एक मैंने चिकन मसाला डाला है, दोनों मिक्स करके डालेंगे। फिर तहरी में आलू ना हो तो वो तहरी नहीं है तो इसमें आलू जाना मस्ट है। तो आलू को हम लास्ट में डालेंगे क्योंकि ये बहुत जल्दी गल जाएगा। तो इसको ऐसा डालना है कि चिकन पूरा ऑलमोस्ट पक जाए, फिर आलू डालेंगे। और अब ये जाएगी कसूरी मेथी। इसको डाल के पकाएँगे जब तक ऑयल रिलीज़ नहीं हो जाता। ये मसाला मेरा पक रहा है। अब डालेंगे इसमें हम लोग चावल।
इसमें चावल डालेंगे हम लोग। चावल डाल के थोड़ा चलाएँगे और फिर अकॉर्डिंगली हम लोग पानी डालेंगे। ऐसा नहीं होना है कि खिचड़ी टाइप हो जाए। फरेरी थोड़ी उतरनी है ये। ये देखिए मैंने पानी डाल दिया और थोड़ी सी ऊपर से कसूरी मेथी और पुदीना, ड्राई पुदीना डाल दिया था। एक प्रेशर लिया और उसके बाद देखिए ये मेरी बहुत अच्छी और फरेरी बन के तैयार हुई है। अब इसको हम प्लेट में सर्व करेंगे। खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। ये देखिए, ये मेरी चिकन तहरी बन के रेडी हो गई। बहुत ही प्यारा खूबसूरत कलर आया है और सारे चावल में इक्वली कलर गया है। फिर इसको हम लोग गार्निश करेंगे धनिए की पत्ती से। ये देखिए, बहुत ही डिफरेंट सी चिकन तहरी बन के रेडी हो गई है। और इसको अब हम लोग खाएँगे। इसको जो खाएँगे, इसको खाने के लिए सिरका प्याज ज़रूर आप बनाएँ और इस रेसिपी को ज़रूर।